मॉर्निंग स्टूडेंट्स, बच्चों, हम लोग आज ट्रांसलेशन की प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। यहाँ पे देखिए, पहला हमारा सेंटेंस है, यमुना नदी के किनारे स्थित आगरा एक पुराना नगर है। बेटा, ट्रांसलेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दूँ कि टेंस की जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए, यमुना नदी के किनारे स्थित आगरा एक पुराना नगर है। तो यहाँ पे देखिए क्या सब्जेक्ट है, किसके बारे में बात हो रही है। तो बात हो रही है आगरा के बारे में, इसलिए सबसे पहले आप आगरा ही यहाँ पे लिखेंगे। क्या लिखेंगे? आगरा। अब क्या है आगरा, क्या है? आगरा है, तो आगरा है की इंग्लिश क्या होती है? इज. आगरा इज, फिर क्या है? आग, एक लिखा है ना यहाँ पे, तो आगरा इज एक पुराना शहर है। पुराने की इंग्लिश होती है ओल्ड, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको लगाना होगा an. Agra is an old city, एक पुराना शहर है। देखिए मैंने इसकी पूरी मीनिंग बनाई है। अब देखिए यहाँ की बनानी है यमुना नदी के किनारे स्थित, तो स्थित की क्या होती है? सिचुएटेड। क्या होती है? सिचुएटेड। कहाँ पर स्थित है? नदी के किनारे। Situated on the bank of, कौन सी नदी है? Bank of river Yamuna, Yamuna नदी के किनारे स्थित है। तो Agra is an old city, Agra एक पुराना शहर है और वो सिचुएटेड है कहाँ पे? On the bank of, bank क्या होता है? किनारा, नदी के किनारे को इंग्लिश में कहते हैं bank. On the bank of, नदी के किनारे पर, कौन सी नदी के? नदी के किनारे पर, कौन सी नदी के? यमुना, ठीक है। नेक्स्ट है, प्राचीन साहित्य में इसका उल्लेख मिलता है। प्राचीन साहित्य में इसका उल्लेख मिलता है, तो किसका, किसकी बात करी जा रही? इसका, इसका की पहले मीनिंग होगी, है ना, इसका उल्लेख किया जाता है, सीधी मीनिंग ये है ना। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो इट इज़ मेंशन्ड, ये आपका पैसिव सेंटेंस है, ठीक है। ऐसा मतलब ये बोला है इसका उल्लेख किया जाता है, ठीक है, या मिला करता है, है ना, किसी के द्वारा। इट इज़ मेंशन्ड, और ऐसा मेंशन किया गया है कहाँ है? प्राचीन साहित्य में। प्राचीन साहित्य में केवल इसी की मीनिंग लाइए। इन प्राचीन की क्या होती है? एंशियंट, और साहित्य की क्या होती है? लिटरेचर, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए हमारा क्या है, यह यह सुंदर ऐतिहासिक भवनों का नगर है। क्या यह, यह के लिए आप दिस नहीं लगा दें, दिस भी लगा सकते हैं वैसे, ऐसे कुछ गलत नहीं हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे इट से ही यूज़ करिए। तो यह है, it is, it is a city of, सुंदर ऐतिहासिक भवनों का, है ना, it is, it is a beautiful city of historical historical buildings. तो जो हिस्टोरिकल बिल्डिंग है उनका सुंदर शहर है यह, ठीक है, मतलब यही मीनिंग है कि यह सुंदर ऐतिहासिक भवनों का नगर है। नेक्स्ट है हमारा यह मुगल कालीन अनेक, यहाँ अनेक, यहाँ मुगल कालीन अनेक इमारतें हैं। तो कहाँ पर हैं? यहाँ पर हैं, ठीक है। तो आप लिख सकते हो आ, इसके पास है ना, यहाँ पर लिख सकते आप ये ऐसे भी लिख सकते हैं there is a many Mughal, Mughal period या मुगल एरा, एराज बिल्डिंग, ऐसे भी लिख सकते हो, या लिख सकते हो there is a number of monuments of Mughal emperor, ऐसे मुगल एरा भी लिख सकते हैं, या इट से भी स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे इट से स्टार्ट कर रहे हैं। It has a number of monuments, मतलब यहाँ पे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, इमारतें हैं, बहुत बहुत अनेक। ये कहाँ कब कब की हैं? मुगल कालीन है, ऑफ the Mughal era, या देयर से भी आप बना सकते हैं इन सेंटेंस को, ठीक है, ऐसा कोई गलत नहीं हो जाएगा। फतेहपुर सीकरी के भवन अकबर ने बनवाए, बनाए, बनवाए थे, ठीक है ना। फतेहपुर सीकरी के भवन अकबर ने बनवाए थे। किसने बनवाए थे? अकबर ने। ये इसका मतलब सब्जेक्ट है हमारा, ठीक है, इसके बारे में बात चल रही है। तो अकबर, अकबर ने बनवाए थे, अकबर गॉट कंस्ट्रक्टेड। अब अगर ये आप गॉट नहीं लगाएंगे, केवल लिखेंगे अकबर कंस्ट्रक्टेड, तो हो जाएगा अकबर ने बनाया, या अकबर, अक और बोल क्या रहा, अकबर ने बनवाया। बात समझ रहे हैं ना, अकबर ने खुद थोड़ी ना बनाने लगे था ईटा और मोरंग लेकर, अकबर ने बनवाया। जब कभी काम किसी और से करवाया जाता है तो वहाँ पे पॉजिटिव वर्ब का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये गॉट है, हैव है, हमारा लेट है, ठीक है, ये सब क्या होते हैं, हमारे पॉजिटिव वर्ब्स होते हैं। इसका मैं अलग से वीडियो बताऊंगा पॉजिटिव वर्ब क्या होते हैं। अकबर गॉट कंस्ट्रक्शन, अकबर ने कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्टेड करवाया, ठीक है। जैसे बाल जो है आप कभी हमेशा खुद नहीं काटते हैं, कटवाने जाते हैं, ठीक है। Akbar got constructed the building, building, building को किया, ठीक है ना। इन कहाँ पे किया, फतेहपुर सीकरी के भवन को, है ना। या आप ये बोल सकते हैं बिल्डिंग बनवाई, कहाँ पे बनाई, इन फतेहपुर, ठीक है। अगर किसी और तरीके से भी बच्चों आप लोग से बनना है कोई सेंटेंस तो आप हमें बताएं, ठीक है। मैं चेक करूंगा कि वो सेंटेंस सही है या नहीं सही है, और अगर सही होगा तो मैं उसे राइट बोलूँगा। Okay, good day.